नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज फिर से लेकर आया हूँ बहुत ही अच्छी स्टोरी, आपको जरूर पसंद आएगी। स्टोरी का टाइटल है The Goat's Advise। ज ऐसे पढ़ेंगे, स नहीं पढ़ेंगे, ज एडवाइज। द गोट्स यानी बकरी की, गोट यानी बकरी, तो गोट्स बकरी की अपॉस्ट्रोफी कॉमा का मतलब का की के यानी बकरी की, एडवाइज यानी होती है सलाह, बकरी की सलाह। अभी देखिए स्टोरी में बकरी क्या सलाह देगा, क्या सलाह देती है, क्या होता है, कैसे होता है, बहुत ही अच्छी स्टोरी है, इंटरेस्टिंग है, आपको जरूर पसंद आएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। Once a villager owned a donkey and a goat. Once एक बार एक गाँव वाला है ना, विलेजर, विलेज यानी गाँव, विलेजर यानी गाँव वाले ने, ओन, ओन यानी होता है स्वामित्व, यानी कि अपनाना, मालिक बनना, खरीदना बोल सकते हो, है ना, इस प्रकार से। तो उसने अपनाया यानी कि उसे खरीदा, किसे, अ डोंकी, डोंकी यानी होता है गधा, एक गधे को, एंड अ गोट और एक बकरी को। तो एक बकरी और गधे का वो मालिक बना, यानी कि सीधी सी बात है, खरीद लिया उसे। फिर क्या हुआ, he used the donkey to carry loads of articles from the village to the city. He used, है ना, उसने किया, क्या किया, द डोंकी उपयोग किया, गधे का उपयोग किया, टू कैरी, तो भाई वो क्या करता था, यूज करता था किसका, आ, गधे का, टू कैरी यानी ले जाने के लिए, उठाने के लिए, लोड्स, लोड्स यानी भार को, ऑफ यानी का, आर्टिकल्स यानी होता है वस्तु, सामग्री, सामान को भी आर्टिकल कहा जाता है। तो वस्तुओं का, सामान के वजन को ढोने के लिए डंकी का उपयोग करता था। फ्रॉम यानी से, कहां से, the village to the city यानी गांव से शहर तक सामान के भार को ढोने के लिए गधे का उपयोग किया उसने। उसके बाद क्या हुआ, where he would roam around the whole day selling his articles. तो वेयर यानी आप देखेंगे कहां भी होता है, जहां भी होता है, जहां ही वुड, वह, वुड, अब वुड यानी होगा, होगी, ऐसे भी होता है, और वुड यानी किया करता था, जाया करता था, खाया करता था, इस प्रकार से भी हम वुड का यूज करते हैं, जैसे यूज टू का यूज करते हैं ना, वैसे ही। तो ही वुड रोम, वह घूमा करता था या घूमता था, ऐसे यूज होगा। रोम यानी होता है भटकना, इधर उधर घूमना, है ना। अराउंड यानी आसपास, the whole day, whole day यानी पूरे दिन, सेलिंग हिज आर्टिकल्स, सेलिंग यानी बेचते हुए हिज आर्टिकल्स यानी अपने सामग्री को, है ना, अराउंड यानी आसपास चारों तरफ वो बेचने के लिए क्या करता था, घूमा करता था। Sometimes he would lend his donkey to others on hire. Sometime यानी कई बार, ही वुड वह किया करता था, क्या किया करता था, लैंड, लैंड यानी होता है उधार में देना, उसे लैंड बोलते हैं, उधार दिया करता था। हिज डोंकी अपने गधे को, टू प्रेपोजिशन कहां किसे, तो टू का यूज करते हैं, टू अदर्स यानी दूसरों को, दूसरों को उधार दिया करता था, रेंट पे दिया करता था।
ऑन हायर, ऑन हायर यानी होता है हायर करना यानी किसी को पैसे देकर काम पर लगाना, उसे हायर करना बोलते हैं। तो पैसे देकर, है ना, काम पे लगाया करता था। व्हेन, जब, दे नीडेड इट, वे या उन्हें नीडेड जरूरत होती थी, इट यानी उसकी, इसका भी होता है उसका भी होता है। तो जब लोगों को गधे की जरूरत होती थी तो वो पैसा देके हायर करते थे, रेंट में लेते थे। तो वो दिया करता था रेंट पे कि ले जाओ भाई, काम है तो ले जाओ, उधार दिया करता था गधे को, समझ लो, लेकिन पैसे में भाई, रेंट में। As the donkey worked hard the whole day, as क्योंकि, है ना, द डोंकी गधा, वर्कड हार्ड कड़ी मेहनत करता था, द होल डे, इसे होल पढ़ेंगे, डब्ल्यू साइलेंट होता है, होल डे यानी पूरे दिन, है ना, क्योंकि गधा पूरा दिन मेहनत किया करता था। The villager used to feed the donkey more food than he gave to the goat. The villagers गांव वाले, यूज्ड टू, यूज्ड टू यहां पर जैसे वुड का यूज करने किया करते थे, करते थे, तो यूज्ड टू फीड, फीड यानी होता है खिलाना, खिलाया करते थे द डोंकी गधे को, मोर फूड यानी ज्यादा भोजन और ज्यादा खाना खिलाया करते थे। देन जब किसी से कंपेयर करते तो देन का यूज करते हैं, है ना, दो लोगों के बीच कंपेयर है तो देन का यूज किया जाता है। देन नहीं है, टी एच ई एन देन यानी तब फिर होता है, ये वाला देन कंपेयर कर रहे हैं किससे, he gave to the goat, he gave है ना, वो देते थे टू द गोट यानी बकरी को। तो देखिए बकरी और गधे के बीच में कंपेयर कर रहे हैं कि क्योंकि वो गधा दिन भर काम करता था तो गांव वाला जो है वो क्या करता था, गधे को बकरी की तुलना में कंपेयर किया ना, इसकी तुलना में ज्यादा भोजन दिया करता था कि बेचारा ज्यादा काम करता है ये वो करता, तो गांव वाला उसे ऐसे देता था। अब क्या हुआ, the goat felt jealous of the donkey, the goat बकरी को फेल्ट हुआ, महसूस हुआ, जेलस यानी होता है, जेलस का मतलब होता है जलन, ईर्ष्या महसूस हुई, ऑफ द डोंकी यानी गधे से उसे जलन महसूस हुई कि अरे इसे जबरदस्ती का एक से खाना खिलाते हैं, है ना, मुझे नहीं खिलाते इसे ही खिलाते हैं। तो एक देखो क्या किया उसने, ही एडवाइज्ड द डोंकी, और उसने एडवाइज्ड द है ना, एडवाइज्ड उसने सलाह दी, द डोंकी गधे को, गधे को क्या बोल रहे हैं देखिए क्या सलाह दी, you work all day long, you work है ना तुम काम करते हो, ऑल डे लॉन्ग यानी पूरे दिन, लंबे समय तक पूरे दिन बहुत काम करते हो, and hardly get any rest, और हार्डली यानी मुश्किल से, गेट यानी मिलता है प्राप्त करते हो, एनी रेस्ट यानी कोई भी आराम, थोड़ा भी आराम, और बड़ी मुश्किल से थोड़ा आराम तुम्हें मिलता है। You must act that you are ill, you must है ना तुम्हें चाहिए, क्या करना चाहिए, एक्ट यानी एक्टिंग करना चाहिए, है ना, दिखावा करना चाहिए, नाटक करना चाहिए, दैट की यू आर इल तुम हो इल यानी बीमार, तुम्हें ऐसे नाटक करना चाहिए, एक्टिंग करना चाहिए कि तुम बीमार हो।
एंड फॉल डाउन अनकॉन्शियसली, ठीक है, सॉरी, यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अनकॉन्शियस, है ना, यहाँ पे क्या लिखा है, अनकॉन्शियस। अनकॉन्शियस का मतलब क्या होता है, देखिए यार, अनकॉन्शियस, अनकॉन्शियस का मतलब होता है, अ, कई बार ऐसे वर्ड आता भी नहीं है जुबान पे, है ना, अनकॉन्शियस तो यानी होता है अचेत, बेहोश हो जाना, ठीक है, ऐसे है। एंड फॉल डाउन और गिर जाना, है ना, अनकॉन्शियस यानी बेहोश होकर, अचेत होकर। यहाँ पे उसने बोला एक्टिंग करना बीमार होने के और बेहोश, है ना, गिर जाना बेहोश होकर, गिरने की एक्टिंग करना कि भाई बेहोश हो गया हूँ, तो फिर तुम्हें आराम मिलेगा। दिस वे, इस प्रकार, you will get, you will है उससे शॉर्ट में ऐसे कॉमा कर दिए, आप विल ऐसे लिखते हैं, आपको पता है डब्ल्यू आई डबल एल, गा गी गे फ्यूचर टेंस। यू विल गेट तुम्हें मिलेगा, गेट यानी प्राप्त होना, मिलना, रेस्ट तुम्हें आराम मिलेगा, है ना, इस प्रकार तुम्हें आराम मिलेगा। For a few days, for यानी के लिए, अ फ्यू डेज, अब यहाँ पे फॉर यानी के लिए के यूज नहीं करेंगे, जब समय दिन बता रहे हैं तो फॉर का यूज करेंगे, कुछ दिनों के लिए तो फॉर। अब एकदम पता रहेगा ना कि है ना इतने इतने, इतने महीने के लिए या इस दिन तक के लिए, जनवरी तक के लिए, तो हम सिंस का यूज करते हैं। तो क्योंकि टाइम पता नहीं है कितने दिनों के लिए, तो फॉर का यूज करें, पता रहता तो सिंस का यूज करते हैं समय के लिए। तो तुम्हें कुछ दिनों के लिए आराम मिलेगा, कुछ दिनों का आराम मिलेगा। The donkey agreed to this, है ना, गधा अग्रीड यानी होता है, एग्री यानी होता है सहमत हो जाना, राजी हो जाना, सहमत हुआ टू दिस यानी इस पर, है ना, उसने एक सोचा कि यार अच्छा ही बोल रहा है, ठीक है, थोड़े दिन बीमार हो गया, एक्टिंग कर लूंगा, क्या करना है, आराम मिलेगा। And acted as if he was ill, और एक्टिंग किया, एक्टेड, एक्टिंग किया है ना, नाटक किया, दिखावा कि एज की, एज इफ है ना, मानो, एज इफ यानी मानो, ही वॉज इल, वो बीमार था, मानो कि वो बीमार था, ऐसे उसने एक्टिंग किया। The villager called the doctor, villager गांव वाले ने, कॉल्ड पुकारा, बुलाया, तो कॉल्ड बुलाया, द डॉक्टर डॉक्टर को बुलाया, क्योंकि भाई वही तो खर्चे पानी निकालता था गध-, गधा उसका, वही बीमार पड़ गया, तुरंत डॉक्टर को बुलाया। अब क्या हुआ देखिए, एंडिंग आने वाला है। द डॉक्टर सेड, डॉक्टर ने कहा, your donkey has a strange illness, तुम्हारे गधे को हैज यानी है, किसी के पास कुछ चीज है तो हैज के यूज करते हैं। तुम्हारे गधे को है क्या है, अ स्ट्रेंज अजीब, इलनेस यानी बीमारी, तुम्हारे गधे को एक अजीब बीमारी है। To cure him, to cure, cure यानी इलाज करने के लिए, हिम यानी उसका, है ना, उसका इलाज करने के लिए you must feed him, you must यानी तुम्हें जरूर, फीड यानी खिलाना चाहिए, हिम यानी उसे, द सूप, सूप पिलाना चाहिए, मेड ऑफ बना हुआ, अ गोट्स लंग, गोट्स यानी बकरी के लंग्स यानी भी फेफड़ा होता है, बकरी के फेफड़े से बना हुआ सूप तुम्हें गधे को पिलाना पड़ेगा, तभी वो गधा ठीक होगा।
The villager at once killed the goat. The villager गांव वाले ने, है ना, वो जो गांव वाला था, एट वंस का मतलब तुरंत, उसे एट वंस तुरंत, किल्ड मार डाला, मार दिया, द गोट बकरी को, एंड कुक्ड और पकाया, बनाया, सूप आउट, है ना, उसका सूप बना के निकाल लिया। ऑफ हिज लंग्स, ऑफ यानी है ना, ऑफ हिज लंग्स यानी उसके लंग्स का, उसके फेफड़े का सूप बनाकर निकाल लिया, क्योंकि भाई उसे तो पता है बकरी तो कोई काम आ नहीं रही है उसकी, गधा ही है जो है पैसा दे रहा है, किराया आ रहा है, दुनिया भर का काम कर रहा है, उसका बहुत यूजफुल है। तुरंत बकरी को मार दिया। अब कहाँ बकरी खरीदने जाएगा, घर में तो पड़ा हुआ है, और उसका सूप बना के, उसका फेफड़े का सूप बना के पिला दिया। Then he fed the soup of the donkey, फिर उसने फेड, वही फीड का सेकंड फॉर्म फेड, खिलाया या पिलाया बोल सकते हो, the soup to the donkey, है ना, उस गधे को उसका सूप पिला दिया। The goat had tried to harm the donkey out, goat ने हैड ट्राइड कोशिश किया था, किया था, लिया था, दिया था, चुका था, चुकी थी, हैड के साथ थर्ड फॉर्म, ट्राई का थर्ड फॉर्म ट्राइड, वाई हट के आई डी लग जाता है सेकंड और थर्ड फॉर्म में। बकरी ने कोशिश किया था टू हार्म, हार्म यानी नुकसान पहुंचाने का, डोंकी, है ना, out of jealousy, out of jealousy यानी होता है जलन के कारण, उसे आउट ऑफ ऐसे बोलेंगे, जलन के कारण बकरी ने गधे को नुकसान पहुंचाना चाहा, चाहा था, बट लेकिन ही हैड बीन किल्ड, वह मारा गया था। ही हैड बीन किल्ड यानी वह मारा गया, फॉर के लिए, हिज इवल नेचर, इसे इवल पढ़ेंगे, इवल यानी होता है बुरा, नेचर याना ने सॉरी नेचर यानी होती है व्यवहार, आदत, है ना, अपने बुरे आदत के कारण, बुरे व्यवहार के कारण वो प्रकृति भी बोलते हैं इसे, वो मारा गया, क्योंकि अच्छे से उसे बढ़िया खाना पीना मिल रहा था, लेकिन उसके मन में जलन की भावना थी कि अरे इस, मुझे तो मिलता ही है लेकिन इसको ज़्यादा मिलता है, तो इसने सोचा कि बढ़िया बीमार करवाने का बहाना बना देता हूँ इसका, फिर जैसी गधा बीमार होगा नहीं काम करेगा तो मालिक इसको अच्छे से मारेंगे, खाना वाना नहीं खिलाएंगे या इसे यहाँ से बेच देंगे, फेंक देंगे, बढ़िया मेरा ही मज़ा रहेगा, सब खाना मुझे मिलेगा, ऐसे उसके मन में रहा होगा। जलन तो वही है, जलन आप सभी को पता है कि ये जो ईर्ष्या है, जलन है, ये बहुत खतरनाक है, है ना। आप भाई भाई हैं या आप और, अ, जैसे भाई की पत्नी है, दूसरे भाई की पत्नी है, और, और भी आपके परिवार में है, चाचा जी, मामा जी, कोई भी है, यदि मन में जलन की भावना आई तो फिर बहुत ही ज़्यादा उसमें आपका ही नुकसान होता है, सामने वाले से ज़्यादा आपका नुकसान होता है, क्योंकि आपका ध्यान अपने अपने लिए कुछ अच्छे करने में नहीं रहता, बल्कि सामने वाले यदि कुछ अच्छा हो रहा है उसके साथ तो उसमें उन्हें जलन होती है, जलन की भावना होती है, जिससे वो अपने लिए कुछ अच्छा नहीं कर पाते, केवल सामने वाले की कुछ अच्छा हो रहा है उसे देख देख कर जलते हैं और इससे सामने वाले का कुछ नुकसान नहीं होता, नुकसान इसी का ही होता है। जैसे यहाँ पे बकरी ने जलन की गधे के लिए, लेकिन गधे को क्या नुकसान हुआ? कुछ नहीं हुआ, उसे तो पाया पीने मिल गया, सूप पीने मिल गया, नुकसान हुआ उस बकरी का। तो वही जलन ऐसी चीज़ है जो आप अपने ही पैर में कुल्हाड़ी मारते हैं, अपने लिए मुसीबत लेके आते हैं, तो फिर जलना छोड़िए। बोलते हैं ना कि जलो मत, बराबरी करो। बराबरी नहीं भी करना आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन किसी से जलन, ईर्ष्या की भाव नहीं रखनी चाहिए। आप अपना कीजिए, जितना मिला है बहुत अच्छा है, और कोशिश कीजिए अच्छे करने की, लेकिन सामने वाले के पास क्या है, कितना ज़्यादा है, है ना, ये सोचिए, लेकिन उसके बारे में जलिए बिल्कुल नहीं कि अरे ऐसे पा रहा है, वैसे पा रहा है, वो मुफ्त, मुफ्त में पा रहा है। जो भी भावना होती है वो बिल्कुल आपके मन में नहीं होनी चाहिए। तो ये स्टोरी की मोरल यही है कि कभी भी हमें जलन नहीं करनी चाहिए। उसका आपने देख लिया क्या इसका अंजाम हुआ है ना। तो ये थी आज की स्टोरी, थोड़ी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। इसका pdf आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, VISHNU A.T.P सर्च करेंगे, वहाँ फॉलो कर लीजिए, बहुत सारे pdf मैंने दिया हुआ है। एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।